अगर आप mutton खाने के बहुत ही ज़्यादा शौकीन हैं तो आज मैं लेकर के आई हूँ बिहारी स्टाइल हांडी mutton की रेसिपी। यहाँ पे हम हांडी में एकदम बिहारी तरीके से mutton कड़ी बनाएंगे, वो भी बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी और बहुत ही टेस्टी। तो आप इस रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं हूँ सुधा, स्वागत है आपका मेरे किचन में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार रेसिपी को। बिहारी स्टाइल में mutton बनाने के लिए हमें यहाँ पे लगेगा एक केजी के करीब में mutton. तो यहाँ पे हम mutton ले लिए हैं। mutton में हमें भर के लहसुन लेना है, हरी मिर्चें लेनी है, अदरक लेना है और कुछ सूखी लाल मिर्चों को हमें इस तरह से दरदरा पीस लेना है। आप इसमें लहसुन की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखें, अदरक उससे थोड़ा सा कम लें और हरी मिर्च आप अपने, आपको जितना तीखा खाना हो ना उसके हिसाब से आप डाल दें। और इसमें हम दो साबुत लहसुन डाल देंगे। और अगर आपको सूखी लाल मिर्चें आप नहीं खाते हैं ना तो आप उसे स्किप कर दें। मैं साबुत सूखी लाल मिर्चों को भी इसमें पीस के डाल दी हूँ। और हमें इसमें ना अच्छा कलर लाने के लिए ना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। तो हम एक छोटा चम्मच हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर और हमें डाल देना है इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर। साथ ही में हमें इसमें डाल देना है मीट मसाला यानी कि Mutton Masala. तो यहाँ पे किसी भी ब्रांड का Mutton Masala एक बड़े चम्मच भर के डाल दें। यहाँ पे हम किसी और मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बस हम एक Mutton मसाले का ही इस्तेमाल किए हैं। और हमें इसमें डाल देना है garam masala powder. तो हम इसमें थोड़ा garam masala powder ऐड कर दिए। इसके बाद हमें ना इसमें प्याज एकदम भर के डालना है। आप प्याज डालने में एकदम कंजूसी ना करें। तो इसमें हमें एकदम प्याज ना भर के डालना है। तो आप इस तरह से कट कर ले प्याज को और इसके अंदर डाल दें। और हमें इसमें डाल देना है नमक अपने स्वाद के अनुसार, मतलब हम डायरेक्ट यहीं पे नमक डाल देंगे। अगर थोड़ा कम हो तो आप कुकिंग के टाइम पे थोड़ा ऐड कर सकते हैं। और हमें इसमें डाल देना है इस तरह से कच्चा sarson ka tel. तो यहाँ पे हम एक छोटा चम्मच के करीब में ना यहाँ पे sarson ka tel डाल देंगे। और ये सारी चीज़ों को ना हमें एक साथ मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे बस हम एक मसाला यानी कि Mutton Masala से ही हम इस mutton को बनाएंगे और इसमें जो adrak lahsun pyaj है बस यही मसाले यहाँ पे लगेंगे। और ये mutton ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। अगर आप बिगनर हो ना तो आप इस तरह से ना इस mutton की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तो हमें यहाँ पे सारी चीज़ें, सारे मसालों को ना mutton में बहुत ही अच्छे से मैरिनेट कर लेना है। ये देखिए, तो यहाँ पे हम mutton को अच्छे से कर लिए हैं मैरिनेट। तो अभी हमें इसे क्या करना है ना, 20 मिनट के लिए ना ऐसे ही मैरिनेशन में छोड़ देंगे। तो हम पूरा मसाले आप अच्छे से मिला लें और 20 मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं, रख देते हैं ढककर साइड में। इसके बाद हमें क्या करना है ना, यहाँ पे ये साबुत खड़े गरम मसाले ले लिए हैं हम, जैसे कि थोड़ा सा शाही जीरा, लौंग, इलायची, दालचीनी, जावित्री, जायफल, तो मतलब जितने भी स्ट्रॉन्ग खड़े गरम मसाले होते हैं ना, और यहाँ पे गोल मिर्च, तो इन सभी को हमें क्या करना है ना, जस्ट कूट लेना है, मतलब पूरा इस तरह से पीसना नहीं है, बस हमें इन्हें क्रश कर लेंगे, इस तरह से कूट लेंगे। ये देखिए, तो एकदम स्ट्रॉन्ग जो गरम मसाले होते हैं ना, वो सब आप इसमें ऐड करें, उन्हें इस तरह से क्रश कर लें और रख देते हैं इन्हें भी साइड में। इसके बाद हमें यहाँ पे रख देना है एक हांडी। हम इसे हांडी में ही बनाएंगे और क्योंकि mutton का जो असली स्वाद होता है ना, वो तो हांडी में ही आता है, तो हम इसे हांडी में ही बनाने वाले हैं। हांडी में आप डाल दें sarson ka tel और इस सरसों के तेल में हमें दो तेज पत्ते, कुछ sukhi Lal mirch साबुत और हमें इसमें ये हमारे खड़े गरम मसाले डाल देने हैं। गैस के फ्लेम को लो करके ही आप वो सारी चीज़ें डालें। इसके बाद हमारा ये जो मैरिनेट किया हुआ mutton है ना, इन्हें हम इसके अंदर डाल देंगे। तो पूरा mutton को इसके अंदर अच्छे से डाल देते हैं। ये mutton सच में बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। हाँ, टाइम बहुत ही ज़्यादा लगता है, लेकिन मेहनत बहुत ही कम है। तो यहाँ पे हम mutton को डालने के बाद से अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हमें गैस के फ्लेम को हाई रखना है। हाई फ्लेम पे mutton की बहुत ही अच्छी भुनाई करनी है। तो यहाँ पे हमें बिल्कुल भी मतलब अभी ढक्कन नहीं लगाएंगे, गैस के फ्लेम को हाई रखेंगे और इन्हें बीच बीच में चला चला के ना एकदम अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे कुछ समय लेते हुए यहाँ पे हमारा जो mutton है ना, यह भुन रहा है। ये देखिए, तो mutton को यहाँ पे थोड़ा और भुनेंगे। तो इन्हें पहले हम चला लिए हैं ना, चलाने के बाद से यहाँ पे ये देखिए mutton बहुत ही अच्छा भुन चुका है। गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे। लो हीट पे हम इन्हें ढक देंगे और ढक कर mutton को ना धीमी आंच पे आहिस्ता आहिस्ता पकने देंगे। थोड़ी देर बाद, मतलब कि आप 10 से 15 मिनट बाद, 20 मिनट बाद आप ढक्कन को हटाएं। फिर से हम क्या करेंगे ना, mutton को एक बार चला लेते हैं। तो धीमी आंच पे यहाँ पे जो मसाले हैं ना, वो भी बहुत ही अच्छे से कुक हो रहा है। तो पहले आप हाई फ्लेम पे mutton को अच्छे से भून लें, फिर लो फ्लेम पे इनकी अच्छे से भुनाई करें। उसके बाद जब मसाले सारे पक जाएंगे ना, हम इसमें डाल देंगे इस तरह से फेंटी हुई दही। तो आप 2-3 चम्मच दही लें, उन्हें अच्छे से फेंट लें और इसके अंदर डाल दें। गैस के ध्यान रहे कि गैस का फ्लेम ना पूरा लो होना चाहिए। दही डाल के फिर से इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और यहाँ पे इन्हें मसालों में अच्छे से मिक्स करके ना फिर से दही के साथ भी हम इन मसालों को ना अच्छे से पका लेंगे। तो फिर से हम ढक्कन को लगा देते हैं।
और थोड़े टाइम के लिए ना इन्हें इसी तरह से पकने देंगे। तो थोड़ी देर बाद फिर से चलिए ढक्कन को हटा लिया जाए और फिर से हम इन्हें मिक्स कर लेंगे अच्छे से। यहाँ पे हमारे जो मसाले हैं ना वो बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं, क्योंकि मसालों में से तेल अलग हो चुका है, लेकिन mutton अभी अच्छे से कुक नहीं हुआ है। तो अभी हमें लो फ्लेम पे mutton को कुक करना है अच्छी तरह से। हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए गर्म पानी। तो हम एक कप के करीब में गर्म पानी का इस्तेमाल किए हैं। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए ना आप उसके हिसाब से आप इसमें पानी का इस्तेमाल करें। मैं इसे ज़्यादा मतलब पतली ग्रेवी नहीं बनाने वाली, मैं इसे थोड़ी सी गाढ़ी बनाने वाली हूँ मतलब। तो यहाँ पे मैं बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल की हूँ। अभी हम गैस के फ्लेम को पूरी तरह से लो कर देंगे और ढक देंगे और mutton को धीमी आंच पे आहिस्ता आहिस्ता आधे घंटे तक इसी तरह से पकने देंगे। तो आधा घंटा हमारा हो चुका है। आधे घंटे बाद फिर से mutton को चला लेंगे और ये देखिए पानी पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। और ये हमारा सुपर टेस्टी जो mutton है ना ये एकदम से बन के तैयार है। इसे मैं कर लूँगी गर्मा गर्म सर्व चावल के साथ और यहाँ पे हम ले लेंगे प्याज। तो ये एकदम बेस्ट कॉम्बो है। तो आप इस mutton की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। Thanks for.